तो आने वाले लेक्चर्स में हम क्या करने वाले हैं, हम O Level सीखेंगे पाइथन का। ठीक है, ये पूरे सौ मार्क्स का होता है। ठीक है, सौ मार्क्स का होता है। तो अब देखते हैं कि पहले इसका Syllabus क्या है। ठीक है, तो जिस प्रकार का Syllabus आप देख पा रहे हैं कि Syllabus में सबसे पहले ये सौ नंबर का है, ये तो आपको समझ में आ रहा होगा। दूसरा क्या है कि इंट्रोडक्शन टू प्रोग्रामिंग, और ये जो इंट्रोडक्टरी पार्ट होता है और उसमें जो एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट इन्होंने और जोड़ दिया है। ठीक है, एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट, तो ये दोनों कितने नंबर का है, बीस नंबर का है। उसके बाद पाइथन बेसिक्स हैं, ठीक है, जिसमें ऑपरेटर्स, एक्सप्रेशंस और स्टेटमेंट, सीक्वेंस, डेटा टाइप्स, ये सब हैं, ये सब तीस नंबर के हैं। उसके बाद फंक्शन, फाइल प्रोसेसिंग और मॉड्यूल्स, ये मिला के तीस नंबर, और Numpy बेसिक्स मिला के बीस नंबर। ठीक है, Numpy का मतलब ये नहीं आप कुछ और मत समझना, Numpy का मतलब न्यूमेरिकल पाइथन होता है। ठीक है, ये एक तरीके से लाइब्रेरी होती है एरे मैनिपुलेशन के लिए, अभी हम लोग देखेंगे तो कि क्या होती है तो आपको समझ में अच्छे से आएगा। फिलहाल के लिए अभी आप ये Syllabus समझो कि कौन सा सेक्शन कितना इंपॉर्टेंट आपके लिए रखता है। ठीक, चलो अब देखते हैं इसका डिटेल Syllabus थोड़ा, कि डिटेल्स में क्या क्या है। तो डिटेल में अगर हम बात करें तो सीधे सीधे देखो, the basic model of computation, algorithms and flow chart, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक, इसके बाद मतलब भी बेसिक है कि हाँ भाई बेसिक आपको समझ में आना चाहिए कि टेस्टिंग क्या चीज़ होती है, डिबगिंग क्या चीज़ होती है, ठीक है, कंपाइलेशन क्या होता है। ठीक, बाकी एल्गोरिदम्स में जब आप जाओगे तो एल्गोरिदम्स क्यों लिखते हैं वो, ठीक है, एल्गोरिदम्स क्यों लिखते हैं वो, और आपका फ्लो चार्ट, फ्लो चार्ट्स का हम यूज करके कैसे एल्गोरिदम को रिप्रेजेंट करते हैं और कौन-कौन से हमको फ्लो एल्गोरिदम्स ध्यान में रखने हैं, क्योंकि ये दिए हुए हैं। ठीक है, बाइनरी कन्वर्जन दिया हुआ है, ठीक है, साइन एक्स दिया हुआ है, फिबोनाची सीरीज, ठीक है, प्राइम नंबर है कि नहीं, किस कोई नंबर अगर आप इनपुट दे रहे हो कहीं तो प्राइम नंबर है कि नहीं ये पता करना हो तो वो सबका एल्गोरिदम क्या होगा। ठीक है, कोड नहीं, एल्गोरिदम क्या होगा। ठीक है, तो अब उसी के बाद आपका आता है इंट्रोडक्शन टू पाइथन। पाइथन का इंट्रोडक्शन में सीधे सीधे पाइथन का छोटा सा कोड लिखना हो, मतलब Syllabus में है, और उसके बाद कॉन्कैटिनेशन, इंडेक्सिंग, स्लाइसिंग, ये सब चीज़ें आती हैं। स्ट्रिंग में, स्ट्रिंग जो आप नाम लिखते हो उसे स्ट्रिंग कहते हैं। ठीक, बाकी मतलब मोटा मोटी अभी यही समझो, बाकी लेक्चर्स में आपको और समझ में आएगा। और डेटा टाइप्स मतलब कितने डेटा टाइप्स होते हैं, जैसे नंबर्स हो गया, लिस्ट हो गया, फ्लोट हो गया, कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया, ठीक है, सेट्स हो गए, तो ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी पाइथन में। ठीक, अब देखते हैं कि आपका और क्या इसमें है। अब देखते हैं ऑपरेटर्स है, ऑपरेटर्स और अब है देखो operators, expression and Python statement. Statement का मतलब देखो साफ है, इफ एल्स, ठीक है, और आपके इसमें आ जाएंगे loops, for continue, assert, while statement, ये सारी चीज़ें आपके ऑपरेटर्स में आ जाएंगी, ऑपरेटर्स, एक्सप्रेशन और पाइथन स्टेटमेंट्स में, ठीक है। अब ऑपरेटर्स का मतलब हो गया वही assignment operators, expression, arithmetic, relational, अभी ये सारी चीज़ें मैं कराऊंगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में देखिए आप लॉजिकल, बिटवाइज, ये सब आपको किस तरीके से ऑपरेटर्स होते हैं। अब असाइनमेंट ऑपरेटर आपको दोगे तो इज इक्वल टू, ठीक है। अब ये सब चीज़ें हैं, जैसे इक्वल टू हो गया, माइनस हो गया, ये सब ऑपरेटर्स हैं। तो उसी प्रकार से ग्रेटर देन, इक्वल टू, ये सब चीज़ें किस में आती हैं, ऑपरेटर्स में आती हैं, ठीक है। अब उसके अलावा सीक्वेंस डेटा टाइप्स आपके पास मिलेगा। सीक्वेंस डेटा टाइप्स का मतलब कि जो डेटा टाइप्स आपने अभी समझा था ऊपर, कौन सा डेटा टाइप्स आपने ऊपर भी देखा था, दे, देखा था आपने इंटीजर टाइप, ठीक है, फ्लोट टाइप। तो उसी तरीके से अब सीरी सीक्वेंस डेटा भी आते हैं, लिस्ट, ट्यूपल्स और डिक्शनरी, जिसके अंदर हम उसकी slicing, concatenation, minimum maximum number कौन सा है। अब जैसे कोई एक लिस्ट दिया है, उसमें मान लो कि दस ठो नंबर है, ठीक है, दस ठो नंबर है, उसको आप में आपको पता करना है इसमें मिनिमम कौन है, ठीक है, मैक्सिमम कौन है, तो वो चीज़ें आपको पता करनी होगी ये सब फंक्शंस लगा के उसके अंदर, ठीक। अब फंक्शन की बात आती है तो फंक्शन दिया हुआ है इसमें देखो। अब देखो फंक्शंस जो होते हैं ना वो कई टाइप के होते हैं। आप एक तो प्री डिफाइंड फंक्शन आपको मिल जाएगा, एक दूसरा होता है आपको फंक्शन खुद बनाना होता है, उसमें आप क्या कराना चाहते हो वो आपको बताना होता है। तो हम वो दोनों चीज़ें देखेंगे यहाँ पे। हालांकि जो लाइब्रेरी बिल्ट इन फंक्शन है, लाइब्रेरी बिल्ट इन फंक्शन का मतलब जो पहले से बने हुए हैं, जैसे देखो ये लोअर हो गया, तो लोअर का मतलब है कि जो अगर तुमने छोटे में लिखा है, जैसे मिन मैंने छोटे में लिखा है तो ये क्या होगा, अपर कर दूंगा अगर तो क्या हो जाएगा, मिन बड़े में लिख देगा, ठीक है। इज लोअर मतलब लोअर है तो ट्रू दे देगा, लोअर नहीं है तो फॉल्स दे देगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे काम होगा। अब अगला देखते हैं, अब बाकी बचा हुआ भी देख लेते हैं कि क्या है Syllabus में। तो अब जैसे मैंने आपको पहले बताया कि सब चीज़ें पहले से लिखी हुई हैं, ये सब प्री डिफाइंड है, ठीक है। आपको बस देखना है कि ये करता क्या है और इसका यूज कैसे है, ठीक। अब जैसे यहाँ पे हो गया इंटीजर है, रैंडम है, ठीक है, इवेल्युएशन है, मैक्स मिन है, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ सारी चीज़ें, ठीक है। तो इस तरीके से। अब फाइल प्रोसेसिंग क्या होती है, फाइल प्रोसेसिंग का मतलब कि अब यहाँ पे कोड जब आप लिखते हो तो आपको कोड में तो आपको वेरिएबल मिलता है। जैसे अब जब आप कोड लिखोगे तो उसमें वेरिएबल मिलेगा कि x is equal to, तो x क्या हुआ, वेरिएबल हो गया।
ठीक है, तो आपको वेरिएबल मिलता है, ठीक। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपको डेटा जो होता है अपना उसको फाइल में सेव करना होता है, ठीक है, या फिर फाइल से इनपुट लेना होता है। तो उस समय आप क्या करते हो, उस समय आप फाइल प्रोसेसिंग का यूज करते हो, जैसे कि उसमें पढ़ना, कोई कुछ उसमें लिखना, राइट, ठीक है, क्लोज करना, ओपन करना। अब फाइल को पढ़ने के लिए तुमको उसको ओपन करना पड़ेगा, तो ओपन करना, क्लोज करना, ठीक है, लाइन लिखना, लाइन को पढ़ना, ठीक है, तो वो सब चीज़ें आप हम किसमें देखेंगे, फाइल प्रोसेसिंग में। उसके बाद आता है स्कोप ऑफ मॉड्यूल्स। मॉड्यूल्स वही जैसे कि आप खुद एक लाइब्रेरी बना रहे हो, ठीक है, खुद पहले अभी आप इतना समझो कि मॉड्यूल का मतलब होता है कई सारी फंक्शन को एक ही लैब, एक ही जगह पे आपने रख दिया और वहाँ से उसको यूज कर रहे हो, ठीक। और स्कोप का मतलब होता है कि जैसे वेरिएबल है तो उसका स्कोप कहाँ कहाँ है, मतलब कहाँ कहाँ आप इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। बहुत टफ नहीं है, आसान है, बस समझने की देरी है, ठीक है। फिर Numpy बेसिक्स लास्ट में हम इसको भी करेंगे, Numpy basics. Numpy basics में देखो जैसे कि आपका एरे बनाना, ठीक है, array from existing data, array creation creation, ठीक है। उसके बाद इंडेक्सिंग करना, उसको स्लाइस करना, जैसे पाँच पाँच नंबर दिया है और उसको आपने क्या किया, तीन भाग में बांट दिया, तो वो हो गया स्लाइसिंग, ठीक है। तो ये सारे Syllabus है जिसको हम एक एक करके देखेंगे। पैटर्न में जैसे आ, एक चीज़ हो सकती है कि ऑर्डरिंग में हो सकता है कि मैं पहले पाइथन करा दूं फिर इंडेक्सिंग पे चलें, ठीक है, पाइथन करा दूं फिर उसके बाद हम इस पे एल्गोरिदम्स पे आएँ, इन सब पे हम बाद में आएँ, ठीक। तो अभी पाइथन हम पहले कर लेते हैं क्योंकि इन एल्गोरिदम्स जब आप पाइथन में एक बार कोड लिखना शुरू कर दोगे तो एल्गोरिदम के साथ साथ हम कोड भी कराना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा लास्ट में करेंगे, ठीक है, इसको हम पहले करेंगे पाइथन को, ठीक, क्योंकि ये हमारा क्या कर रहा है, ये ज़्यादा आपका पहले तो कवर कर रही है चीज़ें, ठीक है, अस्सी नंबर कवर कर रहा है। और दूसरा चीज़ क्या है कि इसको करने के बाद आपको ये करना थोड़ा आसान पड़ेगा, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हम सबसे पहले पाइथन देखेंगे, ठीक, चलो।